इस ज़माने में तो सीआई पाइप का काम होता नहीं है, लेकिन बहुत सारा बिल्डिंग में सीआई पाइप लगा हुआ रहता है और सड़ जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है, देखिए यहाँ पर जो है टी पूरा क्रैक हो चुका है, लेकिन इसका पूरा अक्खा जो लाइन है ना बिल्डिंग का वो अच्छा है, एक टी क्रैक हुआ है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे बेहतर है चेंज कर देना बेहतर है। अगर आप शॉर्टकट में करना चाहेंगे तो करिएगा, वो सिस्टम आज हम करेंगे। मतलब आप जल्दी में और शॉर्टकट में कम खर्चा में किस तरीके से करेंगे। यहाँ पर आप देखिए टी किस तरीके से क्रैक हुआ है, कोई हथौड़ा वगैरह कुछ नहीं मारा है। सीआई पाइप ऐसे ही होता है, वो टूट जाता है या फिर क्रैक होता है धीरे धीरे जंग लगने के बाद। आप ये देख रहे हो, ये है एरालाइट। सबसे पहली बात है जो टी क्रैक हुआ है उसे अच्छे तरीके से आपको सफाई करना है, मतलब हार्पिक वगैरह कुछ भी देकर। बिल्कुल यहाँ पर जंग लगा हुआ है, इसकी वजह से आपको ऐसा दिख रहा है, लेकिन ये जो है पूरा अच्छे से क्लीन है, बिल्कुल सफाई कर लिया, बिल्कुल भी गंदगी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एरालाइट लगा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए एरालाइट में हम क्या करेंगे, सीमेंट लगाएंगे। मतलब एरालाइट के ऊपर ही कच्चा कच्चा में सीमेंट लगाएंगे। ये जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होगा। बहुत सारा तरीका है, वो भी हम बताएंगे। आप धीरे धीरे देखते रहिए, वीडियो को लाइक ठोकते रहिए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Plumbing का नया से लेकर पुराना वीडियो लाते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे। अब यहाँ पर देखिए हम सूखा सीमेंट थोड़ा थोड़ा मारेंगे ताकि ये जो है जल्दी से स्ट्रांग हो जाए, और सीमेंट भी एक मजबूती चीज़ होता है तो वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, लीकेज बिल्कुल नहीं होगा। हाँ एक चीज़ है, अगर आपका पूरा लाइन सड़ गया इस तरीके से काम करेंगे तो नहीं काम करेगा, मतलब वर्क नहीं करेगा, कहीं ना कहीं आपका फॉल्ट हो जाएगा। यहाँ पर छोटा सा सिर्फ टी क्रैक हुआ है, पूरा लाइन जो है इसका वो बिल्कुल बेहतरीन है, कुछ ख़राब नहीं हुआ है। इसकी वजह से यहाँ पर ये सिस्टम कर रहे हैं। और यहाँ पर अगर हम टी तोड़कर भी काम करेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम जाएगा, टाइम तो जाएगा और खर्चा भी काफ़ी बड़ा जाएगा। तो वो खर्चा करने के लिए क्लाइंट तैयार नहीं है। अब जहाँ पर जैसा पोजीशन है उस तरीके से करना पड़ेगा। हमारा घर का काम नहीं है, हम खुद पैसा लगाकर काम नहीं कर पाएंगे जी। तो इसके वजह से जहाँ सिस्टम जैसा बनता है उस तरीके से आप भी करिएगा। यहाँ का सिस्टम ऐसे ही बन रहा है तो ऐसे ही कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो है ना बहुत सारा सिस्टम तरीके से आप जाम कर सकते हो। जैसे कि सीमेंट है ना, सीमेंट में और भी एक चीज़ मिलाकर आप करेंगे ना तुरंत बहुत जल्द मजबूत भी होगा, टाइट होगा। अगर आप जानते हो तो पहले आप बता दीजिए, नहीं तो हम बताएंगे, थोड़ा सा इंतज़ार करिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यही जो एरालाइट है ना, एरालाइट थोड़ा सा रहेगा। अब हम सूखा सीमेंट इसमें ही मिक्स करेंगे और हल्का सा पानी देंगे। अब उसके बाद इसे हम बनाएंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पर जो है पाँच से लेकर दस मिनट तक आपको इसे गैप देना है, मतलब थोड़ा सा टाइम देना है इस एरालाइट को सूखने के लिए। तुरंत तुरंत मत मारिएगा, सब नीचे गिर जाएगा या फिर वो स्ट्रॉन्ग नहीं बनेगा तो फिर आप जो सीमेंट मारेंगे वो आपका वर्क नहीं करेगा। ये सिस्टम आप जानकर रखिएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए बिल्कुल लाइन जो है पूरा ऊपर से नीचे तक बिल्कुल अच्छा है। इसकी वजह से यहाँ पर क्या किया तो ये छोटा सा काम के लिए पूरा नुकसान नहीं किया। अब यहाँ पर थोड़ा सा एरालाइट है, अब इसमें हम थोड़ा सा सूखा सीमेंट मिक्स करेंगे, इकट्ठा करके इसे मिक्स कर लेते हैं। पहले एरालाइट को थोड़ा सा मतलब मक्खन जैसे बना लेते हैं। अब इसमें हम सूखा सीमेंट ऐड करके उसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे, ठीक है।
लेकिन वहाँ पर जो हम टी में एरोलाइट लगाए हैं वहाँ पर पाँच से लेकर दस मिनट आपको गैप दे देना पड़ेगा, ताकि वो एरोलाइट जो है थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। क्विक एरोलाइट ले लीजिएगा, सबसे बेस्ट रहेगा। लॉन्ग टाइम का मत लीजिएगा, क्योंकि लॉन्ग टाइम रखेंगे तो आपका चौबीस घंटा वाला वो यहाँ चालू बिल्डिंग है वो नहीं चलेगा। ठीक है, अब ये जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब उसी जॉइंट में हमें यही सीमेंट को अच्छे तरीके से फिल कर देना है। और एक चीज़ हम यहाँ पर बता देते हैं, सीमेंट के साथ जो पानी है ना, पानी में थोड़ा सा चीनी डाल दीजिएगा। अगर आप और भी मजबूत लेना चाहते हो, स्ट्रांग होना चाहता है, लीकेज भी नहीं होगा, वो भी लीकेज से भी अच्छा काम करता है। चीनी को मतलब शक्कर जो होता है उसे आप लीजिए, पानी में मिक्स करके सीमेंट के साथ वो सीमेंट बना लीजिए और एरोलाइट के साथ मिक्स करके लगा दीजिए। वो इतना मजबूत होगा कि छेनी हथौड़ा में तोड़ने में आप भी याद करोगे, यार ये सीमेंट है कि और कुछ पत्थर वगैरह है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोगों को पता चले, और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करिए ABCD SAB KUCH Plumbing। और अगर फेसबुक पेज में देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो करिएगा और लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।